प्यारे बच्चों, आपका सामाजिक अध्ययन के इतिहास की कक्षा में स्वागत है। आज हम कक्षा छः के इतिहास की पुस्तक के अध्याय चार, क्या बताती है हमें किताबें और कब्रें मीन्स व्हाट बुक्स और BURIALSTELLS US के बारे में अध्ययन करेंगे। इसमें हम वेद, संस्कृत और अन्य भाषाएँ, भाषा परिवार, पांडुलिपियाँ, मवेशी घोड़े, समुदाय के रहन सहन, महापाषाण के बारे में, लोगों का सामाजिक जीवन, कब्रिस्तान और इन इनाम गाँव की कहानी व वहाँ के रहन सहन के बारे में बात करेंगे। तो आओ बच्चों, इस अध्याय की ओर चलें। तो बच्चों, आपको पता ही है, दुनिया के प्राचीनतम ग्रंथ वेद हैं। वेद चार हैं, ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद। ऋग्वेद सबसे पुराना वेद है। इसकी रचना लगभग 3500 साल पहले हुई। ऋग्वेद में 1000 से ज़्यादा प्रार्थनाएँ हैं, जिन्हें सूक्त कहा गया है। सूक्त का मतलब है अच्छी तरह से बोला गया। सूक्त विभिन्न देवी देवताओं की स्तुति में रचे गए हैं। सूक्त में जिन देवी देवताओं की स्तुति की जाती है, उनमें तीन देवता बहुत महत्वपूर्ण है, अग्नि, इंद्र और सोम। बच्चों, अग्नि के बारे में तो आप जानते ही हैं, ये आग के देवता हैं। इसी प्रकार इंद्र देवता को युद्ध का देवता माना गया है। सोम यह एक पौधा है जिससे खास पेय बनाया जाता था। बच्चों, वैदिक प्रार्थनाओं की रचना ऋषियों ने की थी। अधिकांश सूक्तों के रचयिता सीखने और सिखाने वाले पुरुष थे, परंतु कुछ प्रार्थनाओं की रचना महिलाओं ने भी की थी। ऋग्वेद की भाषा प्राकृत संस्कृत या वैदिक संस्कृत कहलाती हैं, जो बच्चों स्कूलों में पढ़े जाने वाली संस्कृत भाषा से थोड़ी भिन्न है। आचार्य विद्यार्थियों को इन्हें अक्षरों, शब्दों और वाक्यों में बांटकर सस्वर पाठ द्वारा कंठस्थ करवाते थे। ऋग्वेद का उच्चारण किया जाता था और श्रवण किया जाता था, इसे पढ़ाया नहीं जाता था। कुछ सदियों के बाद इसे पहली बार लिखा गया और इसे छापने का काम लगभग 200 साल पहले हुआ। आओ बच्चों, अब संस्कृत और अन्य भाषाओं अर्थात भाषा परिवार के बारे में भी जानें। बच्चों, भाषा परिवार जब अलग-अलग भाषाओं में कई शब्द एक जैसे होते हैं तो उन्हें एक भाषा परिवार कहा जाता है। उदाहरण के लिए मातृ, माँ और मदर, ये तीनों शब्द अलग-अलग भाषाओं से निकले हैं, मगर अर्थ एक ही है। मातृ संस्कृत से निकला है, माँ हिंदी से और मदर अंग्रेजी से। बच्चों, सबसे पहले हम भारोपीय मतलब भारत यूरोपीय भाषा परिवार के बारे में जानते हैं। संस्कृत भाषा भी इसी का हिस्सा है। भारत की कई भाषाएँ असमिया, गुजराती, हिंदी, कश्मीरी और सिंधी, एशियाई भाषाएँ जैसे फारसी और यूरोप की बहुत सी भाषाएँ जैसे अंग्रेजी, फारसी, जर्मनी, यूनानी, इतालवी, स्पेनिश आदि इसी परिवार से जुड़ी हुई है। इसीलिए हम भाषा यूरोपीय परिवार, भाषा परिवार इसे कहते हैं या भारोपीय भाषा परिवार भी कहते हैं।
बच्चों, पूर्व उत्तर प्रदेशों में तिब्बत वरीमा, तिब्बत वर्मा परिवार की भाषाओं को, भाषाएँ तिब्बत वर्मा भाषा परिवार के अंतर्गत आती हैं। इसी प्रकार तमिल, तेलुगु, कन्नड़, मलयालम की भाषाएँ द्रविड़ भाषा परिवार के अंतर्गत आती हैं। बच्चों, आपको जानकर हैरत होगी, झारखंड और मध्य भारत के कई हिस्सों में बोली जाने वाली भाषाएँ ऑस्ट्रो एशियाटिक भाषा परिवार के अंतर्गत आती हैं। इतिहासकार पुरा पुरातत्ववेदाओं की तरह ही अतीत के बारे में जानकारी इकट्ठा करते हैं। इतिहासकार भौतिक अवशेषों के अलावा लिखित स्रोतों का भी उपयोग करते हैं। बच्चों, आप इस चित्र में पांडुलिपि देख रहे होंगे। इसी पांडुलिपि को देखकर अंग्रेजी अनुवाद तैयार हुआ है। यह पांडुलिपि पुणे, महाराष्ट्र के एक पुस्तकालय में सुरक्षित है। बच्चों, आपको अगर मौका मिले तो आप इस पुस्तकालय में ज़रूर जाएँ। ऋग्वेद के कुछ सूक्त वार्तालाप के रूप में हैं। विश्वामित्र नामक ऋषि और देवियों के रूप में पूजित दो नदियाँ, व्यास और सतलुज के बीच यह संवाद एक ऐसे ही सूक्त का अंश है। इतिहासकार बताते हैं कि यह प्रार्थना उस क्षेत्र में रची गई होगी जहाँ नदियाँ बहती हैं। वे यह भी सुझाते हैं कि जिस समाज में ऋषि रहते थे, वहाँ घोड़ों और गायों का बहुत महत्व, को बहुत महत्व दिया जाता था। इसलिए नदियों की तुलना घोड़ों और गायों से की गई है। ऋग्वेद में प्रार्थना में खासकर सरस्वती, सिंधु और उसकी सहायक नदियों का भी ज़िक्र है। गंगा और यमुना का उल्लेख सिर्फ़ एक बार हुआ है। आओ बच्चों, मवेशी, घोड़े और रथों के बारे में जानें। ऋग्वेद में मवेशियों, बच्चों और घोड़ों की प्राप्ति के लिए अनेक प्रार्थनाएँ हैं। घोड़ों को लड़ाई में रथ खींचने के काम में लाया जाता था। इन लड़ाइयों में मवेशी जीत कर लाए जाते थे। लड़ाइयाँ ज़मीन के लिए भी लड़ी जाती थी, जहाँ अच्छे चारागाह हो या जहाँ जौ जैसी जल्दी तैयार होने वाली फ़सलों को उपजाया जा सकता हो। कुछ लड़ाइयाँ पानी के स्रोतों और लोगों को बंदी बनाने के लिए भी लड़ी जाती थी। धन का कुछ भाग सरदार रख लेते थे तथा कुछ हिस्सा पुरोहित को दिया जाता था। शेष धन आम लोगों में बांट दिया जाता था। कुछ धन यज्ञ करने के लिए भी प्रयुक्त होता था। यज्ञ की आग में आहुति दी जाती थी। ये आहुतियाँ देवी देवताओं को दी जाती थी। घी, अनाज कभी कभी जानवरों की भी आहुति दी जाती थी। लोग सभाओं में मिलते जुलते थे और युद्ध व शांति के विषय में सलाह मशवरा करते थे। अधिकांश पुरुष इन युद्धों में भाग लेते थे। लोग अपना सरदार उसे चुनते थे जो बहादुर और कुशल योद्धा होता था। सेना स्थायी नहीं होती थी।
आओ बच्चों, लोगों की विशेषता बताने वाले शब्दों को भी जानें। लोगों का वर्गीकरण काम, भाषा, परिवार या समुदाय, निवास स्थान या सांस्कृतिक परंपरा के आधार पर किया जाता रहा है। जैसे राजा, ये राजा ना तो बड़ी राजधानी और महलों में रहते थे, ना ही इनके पास सेना थी, ना ही ये कर वसूलते थे। राजा की मृत्यु के बाद उसका बेटा अपने आप ही शासक नहीं बनता था। बच्चों, समुदाय के आधार पर वर्गीकरण। समुदाय के आधार पर दो वर्गों में बांटा गया है, जन और विश। जन जिसका प्रयोग हिंदी और अन्य भाषाओं में भी आज भी होता है, दूसरा विश जिससे वैश्य शब्द निकला है। ऋग्वेद में विश और जनों के नाम मिलते हैं, इसलिए हमें पुरुजन या विश, भरतजन या विश, यदुजन या विश जैसे कई उल्लेख मिलते हैं। दास या दास्यु। दास्यु वे लोग थे जो यज्ञ नहीं करते थे और शायद दूसरी भाषाएँ बोलते थे। बाद में दास शब्द का मतलब गुलाम हो गया। दास वे स्त्री पुरुष होते थे जो युद्ध में बंदी, जिन्हें युद्ध में बंदी बनाया जाता था, उन्हें उनके मालिक की जायदाद माना जाता था और जो भी काम मालिक चाहते थे उन्हें वह सब करना पड़ता था। बच्चों, आओ महापाषाण की बात करें। शिलाखंड महापाषाण नाम से जाने जाते थे। महापाषाण मतलब महा मतलब बड़ा और पाषाण पत्थर। तो जो बड़े शिलाखंड थे वो महापाषाण के नाम से जाने जाते थे। पत्थर दफन करने की जगह पर बड़े करीने से लगाए जाते थे। महापाषाण कब्रें बनाने की प्रथा लगभग तीन हजार साल पहले शुरू हुई। यह प्रथा दक्खन, दक्षिण भारत, उत्तर पूर्वी भारत और कश्मीर में प्रचलित थी। बच्चों, आप यहाँ पे एक चित्र भी देख रहे होंगे। महापाषाण को ताबूत, शवाधान या सिस्ट कहा जाता था है। सिस्ट में एक पोर्ट हॉल यानी बड़ा सुराख है जो शायद पत्थरों से बने हुए कमरे में जाने का रास्ता था। मृतकों को खास किस्म की मिट्टी के बर्तन के साथ दफनाया जाता था, जिन्हें काले लाल मिट्टी के बर्तनों के नाम से जाना जाता है। इसके साथ ही मृतकों के साथ लोहे के औजार और हथियार, घोड़े के कंकाल और सामान तथा पत्थर के और सोने के गहने मिले हैं। बच्चों, नीचे आप चित्र में देख भी रहे होंगे, ये कटार भी दिखाई दे रही है, ये भी इसी इसमें मिली गई है, मिली है।
बच्चों, आओ लोगों के सामाजिक असमानता के बारे में जानें। दफनाए गए लोगों की सामाजिक स्थिति में भिन्नता दिखाई देती है। ऐसा माना गया है कि कंकाल के साथ पाई गई चीज़ें मरे हुए व्यक्ति की ही रही होगी। ब्रह्मगिरी में एक व्यक्ति की कब्र में तैतीस सोने के मनके और शंख पाए गए हैं। दूसरे कंकालों के पास सिर्फ़ कुछ ही मिट्टी के बर्तन ही पाए गए। इन सबसे पता लगता है कि कुछ लोग अमीर थे तो कुछ लोग गरीब, कुछ लोग सरदार थे तो दूसरे अनुयायी। कुछ कब्र कब्रगाहें खास परिवारों के लिए थी। कुछ महत्वपूर्ण में से एक से अधिक कुछ महापाषाणों में एक से अधिक कंकाल मिले हैं। ऐसा माना गया है शायद एक ही परिवार के लोगों को एक ही स्थान पर अलग अलग समय दफनाया गया था। मरने वाले लोगों को पोर्ट हॉल के रास्ते कब्रों में लाकर दफनाया जाता था। महापाषाणों पर गोलाकार लगाए गए पत्थर या चट्टान चिन्हों का काम करते थे, जहाँ लोग आवश्यकता अनुसार शवों को दफनाने दोबारा आ सकते थे। तो बच्चों, इस तरह ये महापाषाण की बात हम अभी कर रहे थे। अब बच्चों, इनाम गाँव के एक विशिष्ट व्यक्ति की कब्र के बारे में जानें। इनाम गाँव भीमा की सहायक नदी घोड़े के किनारे एक जगह है, जहाँ यहाँ पर छत्तीस सौ से सताईस सौ साल पहले लोग रहते थे। यहाँ वयस्क लोगों को प्राय गड्ढा, गड्ढे में सीधा लेटाकर दफनाया जाता था। उनका सिर उत्तर की ओर होता था। कई बार उन्हें घर के अंदर भी ही दफनाया जाता था। ऐसे बर्तन जिनमें शायद खाना और पानी हो, दफनाए गए शव के पास रख दिए जाते थे। इनाम गाँव में एक आदमी को पाँच कमरों वाले मकान के आँगन में चार पैरों वाले मिट्टी के एक बड़े से संदूक में दफनाया गया था। यह घर गाँव के सबसे बड़े घरों में एक था। इस घर में एक अनाज का गोदाम भी था और शव के पैर मुड़े हुए थे। आओ बच्चों, कंकाल का अध्ययन करें। क्या बताते हैं ये कंकाल? छोटे आकार के आधार पर एक बच्चे के कंकाल को आसानी से पहचाना जा सकता है। लोग कंकाल के साथ मिले सामानों के आधार पर यह अंदाज़ा लगाते थे कि वह कंकाल किसी पुरुष का था या स्त्री का। उदाहरण के लिए, यदि कंकाल के साथ गहने मिलते हैं तो वह उसे महिला का कंकाल माना, मान लिया जाता था। लेकिन इस समझ के साथ साथ समस्याएँ यह थी कि अक्सर पुरुष भी आभूषण पहनते थे।
आओ बच्चों, इनाम गाँव के लोगों के काम धंधे के बारे में जानें। इनाम गाँव में पुरातत्वविदों को गेहूँ, जौ, चावल, दाल, बाजरा, मटर और तिल के बीज मिले हैं। यहाँ के, यानी यहाँ के लोग खेती करते थे। कई जानवरों की हड्डियाँ भी मिली है। हड्डियों के पर काटने के निशान से ऐसा लगता है कि लोग इन्हें खाते होंगे, यानी यहाँ के लोग मांसाहारी होंगे। गाय, बैल, भैंस, बकरी, भेड़, कुत्ता, घोड़ा, गधा, सुअर, सांभर, चितकबरा, हिरण, कृष्ण मृग, खरहा, नेवला, चिड़िया, घड़ियाल, कछुआ, केकड़ा और मछलियों की हड्डियाँ भी पाई गई है। ऐसे साक्ष्य मिले हैं कि बैर, आंवला, जामुन, खजूर और कई तरह के रसभरियाँ भी एकत्र की जाती थी। तो बच्चों, ये थी इस अध्याय में हमारी क्या बताती हैं ये किताबें और कब्रें। बच्चों, आओ बाहर के देश यानी चीन के बारे में भी जानें। लगभग पैंतीस सौ साल पहले हम यहाँ के लेखन कला के सबसे महत्वपूर्ण उदाहरण पाते हैं। एटलस में चीन में देखो, जब जानवरों यह जानवरों की हड्डियों पर लिखा गया है। ये आप देख रहे होंगे चित्र पे, यह जो है जानवरों की हड्डियों पर लिखा गया था। इन्हें भविष्यवाणी भविष्यवाणी करने वाली हड्डियाँ कहा जाता है, क्योंकि यह मान्यता थी कि यह भविष्य बताती हैं। राजा लोग लिपिकों से इन हड्डियों पर सवाल लिखवाते थे, क्या वे युद्ध में जीतेंगे, क्या फसलें अच्छी होगी, क्या उन्हें पुत्र होंगे। फिर इन हड्डियों को आग में डाल दिया जाता था, जहाँ इनमें गर्मी से चटक कर दरारें पड़ जाती थी। भविष्यवक्ता इन दरारों को बड़े ध्यान से देखकर भविष्यवाणी करने की कोशिश करते थे। जैसा शायद तुम भी सोच रहे होंगे कि भविष्यकर्ता कभी-कभी गलती भी तो करते थे। ये राजा शहरों में महल बनाकर रहते थे। उन्हें बेशुमार दौलत इकट्ठा कर, कर उन्होंने बेशुमार दौलत इकट्ठा कर ली थी, जिनमें बड़े-बड़े नक्काशी किए हुए कांसे के बर्तन शामिल थे, लेकिन वे लोहे के इस्तेमाल करना नहीं जानते थे। तो इस तरह चीन में भी लोग इस तरह के, चीन में भी लोगों के द्वारा इस तरह के महापाषाण की चीज़ें मिली है। तो बच्चों, इस पाठ में हमने भाषा परिवार, पांडुलिपि, समुदाय के रहन सहन, विशेष ईमान गाँव के रहन सहन और चीन के बारे में भी जाना। तो बच्चों, इस पाठ से आपने भी बहुत कुछ सीखा होगा। आपसे अनुरोध है, इसके साथ जुड़े हुए कार्यपत्रक में दिए गए प्रश्नों को अवश्य करें, ताकि इस पाठ के बारे में और समझ बढ़ सके। धन्यवाद। खुश रहो, स्वस्थ रहो। Thank you. Be happy and safe.